हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के channel the way of growth में। दोस्तों, आप ही लोगों में से बहुत सारे लोगों का कहना है कि अगर हमने कोई भी ओवरनाइट पोजीशन होल्ड की या कोई हमने वीकली अपनी स्ट्रेटजी डिप्लॉय की, उसमें हमें डर इस बात का रहता है कि अगर मार्केट में बहुत ज़्यादा Gap Up या बहुत ज़्यादा Gap Down हो जाता है तो उस केस में हमारा कैपिटल वाइप आउट हो जाएगा या हमें बड़ा लॉस हो सकता है। तो इसी का एक परफेक्ट एग्जाम्पल आज की स्ट्रेटजी में मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल चूज किया है जून का, जो अभी रिसेंट में चार जून को इलेक्शन के रिजल्ट आए थे, जिसमें मार्केट में बहुत ज़्यादा एक, एक ही दिन में गिरावट आई थी और लोअर सर्किट लगने की कगार पे आ गई थी हमारी मार्केट। उसके बाद में मार्केट में बिल्कुल एक शार्प रिकवरी आई है और जिसमें बहुत बड़ा मूवमेंट इसने कैप्चर किया है। तो इस जून मंथ की आज बेस्ट टेस्टिंग आपको दिखाने वाला हूँ और इसमें हम लोग दोनों चीज़ें कवर करेंगे। देखो, हम यहाँ पे कहीं पे हम मंथ एंड में, मई के मंथ एंड में हम ट्रेड डालते हैं। उसके बाद में आप देखोगे तो यहाँ से अगर आप देखो अड़तालीस हज़ार से मार्केट यहाँ पे आप देखिए इक्यावन हज़ार, तीन हज़ार पॉइंट ऊपर जाती है और इक्यावन हज़ार से मार्केट यहाँ पे छियालीस हज़ार आती है, तो लगभग पाँच हज़ार पॉइंट नीचे आप आती है और फिर छियालीस हज़ार से मार्केट फिर से तिरपन हज़ार के आसपास, तिरपन हज़ार, चौपन हज़ार, चौवन हज़ार, तेरह, तिरपन हज़ार से ऊपर ही पहुंच जाती है। तो आप देखो तो यहाँ से अगर आप जोड़ोगे तो चार और तीन सात, मतलब सात आठ हज़ार पॉइंट एक तरफा रैली आती है। तो ऐसी कंडीशन में अगर आपकी ट्रेड बच जाती है या आपको कम लॉस देती है, ऐसी स्ट्रेटजी आपके साथ में मैं डिस्कस करने वाला हूं। इसमें मैंने पहले भी काम कर चुका हूं, आज मैं आपको उसका परफेक्ट एग्जाम्पल आपको बताने वाला हूं, क्योंकि आप लोगों के कमेंट्स आते हैं, उसमें पता हो, उसमें आप लोगों के ये डाउट्स रहते हैं कि अगर Gap Up या Gap Down हो गई तो हमारा कैपिटल वाइप आउट हो जाएगा। ये डर की वजह से आप लोग बहुत ही अच्छी स्ट्रेटजी डिप्लॉय नहीं करते हो जो आपको पर मंथ चार पाँच परसेंट छः परसेंट का प्रॉफिट दे सकती है। तो अगर आप ये सब चीज़ सीखना चाहते हो, समझना चाहते हो तो इस वीडियो को लास्ट तक देखो। यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छी लर्निंग मिलने वाली है और किसी डर की वजह से अगर आप बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मिस कर रहे हो तो वो गलत होगा। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए। बाकी आज जो मैंने काम किया था, आज मैंने सेंसेक्स में काम किया था और यहाँ पे मैंने ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास हमने प्रॉफिट बनाया। ये प्रॉफिट और भी हो सकता था, बट हमने क्योंकि सेंसेक्स में हमें ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिलती है तो इस वजह से हमने थोड़ा सा सेफेस्ट वे में अर्ली एग्जिट कर दिया था ताकि हमारा जो वीकेंड्स है वो थोड़ा अच्छा रहे। ठीक है, तो वीकेंड्स में हमारे कुछ प्लान्स भी हैं तो हम उसको मतलब ख़राब नहीं करना चाहते थे। बाकी हमारा टारगेट आ ही गया था, मैं टेलीग्राम पे आपको बता दिया था। आप देखिए Telegram Channel पे मैंने अपडेट कर दिया था और अभी तक अगर आपने हमारा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया तो आप इसको भी ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे मैं बहुत सारी अपडेट्स डालता रहता हूँ जिससे आप बहुत ज़्यादा बेनिफिट उठा सकते हैं। ठीक है, और अब हम देखते हैं हमारा जो अगस्त मंथ का जो हमने बताया टारगेट हमारा आ चुका है, तो हम थोड़ा सा सेफेस्ट चल रहे हैं और देख लेते हैं अगस्त मंथ की हमारी क्या परफॉर्मेंस रही है। तो अगस्त मंथ में हम लगभग नेट नेट अगर आप देखेंगे 1.84 का हमारा प्रॉफिट था, ब्रोकरेज चार्ज निकाल दो तो 1.78 का, 1.78 लाख का हमारा प्रॉफिट है और आज का प्रॉफिट भी ऐड कर दोगे तो हम 2 लाख के ऊपर निकल जाएंगे इस मंथ में अब तक तेईस अगस्त दो हज़ार चौबीस तक अभी तक। ठीक है, तो ये हमारा टारगेट है, उतना हम अचीव कर चुके हैं। बाकी अगले हफ्ते देखते हैं कि हमें उसमें क्या परफॉर्मेंस रहती है, जो भी परफॉर्मेंस रहेगी मैं आपको अपडेट करता रहूंगा। तो चलिए अब ज़्यादा देरी ना करते हुए सबसे पहले जो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ उस पर हम लोग काम कर लेते हैं स्ट्रेटजी पे। तो यहाँ पे हम जून मंथ का एग्जाम्पल लेने वाले हैं और जून मंथ की हम बैक टेस्टिंग करेंगे, जहाँ पे इन दिनों में जो रिजल्ट आए थे उसमें मार्केट में बहुत ज़्यादा डाउन साइड और बहुत साइड बहुत ज़्यादा अपसाइड देखने को मिली है, वो हम लेने वाले हैं। तो हम जून मंथ की बैक टेस्टिंग करने के लिए मई मंथ में जो हमारी मंथली एक्सपायरी हो जाएगी उसके अगले दिन हम ट्रेड डालते हैं, यानी तीस तारीख को हम अपनी ट्रेड डालेंगे और देखते हैं इसमें हमें कितना हद तक हम अपनी ट्रेड को या कितना हमें मैक्सिमम लॉस होता है या कितने हद तक हम मैक्सिमम लॉस को कम कर सकते हैं या फिर हम इसमें प्रॉफिट में निकले, वो सारी चीज़ें आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिए, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक जरूर करना। हम अपनी ट्रेड डालते हैं दस बजे, हम साथ साथ आपको स्ट्रेटजी समझाते रहते हैं। अगर आपने स्ट्रेटजी की वीडियो नहीं देखी तो आप पिछली वीडियो मेरी चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने छब्बीस जून सेलेक्ट कर लिया, मंथली एक्सपायरी bank nifty में हम ट्रेड डालते हैं, ठीक है। अब सबसे पहले ट्रेड डालने से पहले हमें स्ट्राइक प्राइस चूज करनी है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए हमने आपको पहले बताया है कि विक्स के अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, स्ट्राइक प्राइस या डेल्टा हम चूज करेंगे। तो विक्स देख लेते हैं कि तीस मई को हमारी विक्स क्या चल रही थी, एक बार आप चेकआउट करिए, विक्स हम देख लेते हैं, विक्स का चार्ट लगाते हैं और तीस मई को ये है विक्स, मतलब पच्चीस के आसपास विक्स है, विक्स बहुत ज़्यादा हाई थी। तो जब विक्स हाई होती है तो पॉइंट वन डेल्टा हम लोग लेते हैं, ठीक है। हम क्या सेल करेंगे यहाँ पे, पॉइंट वन डेल्टा, ठीक है। तो पॉइंट वन डेल्टा के लिए हम थोड़ा जाना पड़ेगा दूर, दूर जाने के लिए हमें कहाँ पे मिलेगा, ये देखिए पॉइंट वन डेल्टा मिल रहा है, इसको मैंने चूज कर लिया, ठीक है। वन, वन एट्टी थ्री का हमें कॉल मिला है, तो हम वन एट्टी थ्री के आसपास का पुट भी देखेंगे, ओके। तो हम ये डेल्टा न्यूट्रल स्ट्रेटजी बनाते हैं और ये हम काफ़ी दिनों से बना रहे हैं और इसमें हमें, हम इसकी बैक टेस्टिंग भी कर रहे हैं। आपने देखी होगी मेरी वीडियोस, कहाँ गई, ये, ये प्लेलिस्ट की वीडियो है, देखिए मैंने मई दो हज़ार चौबीस की बना, बना दी थी, यहाँ तक मैं कवर अप कर, कर चुका हूँ। अब जून की बारी थी, तो जून में मैंने सोचा कि जून में इतना बड़ा इवेंट था, इसको चाहे मैं स्किप कर सकता था, बट मैंने स्किप नहीं किया। मैंने कहा कि जो मैं एक प्रॉपर बैक टेस्टिंग बना रहा हूँ मार्च अप्रैल मई, ठीक है, एक सीरीज से बना रहा हूँ, तो हर मंथ की मुझे बैक टेस्टिंग आपको दिखाना है ताकि हमें ये पता चल पाए कि हम किस किस मंथ में हमें कितना कितना प्रॉफिट मिल सकता है और अगर लॉस होता है तो कितना लॉस हो सकता है, या कोई बड़ा इवेंट आता है तो वो भी उस मंथ में कवर हो जाए। तो हम इस मंथ को कवर करने वाले हैं। आप देखिए पूरी वीडियोस हैं, सारी सीरीज मैंने डाल रखी हैं। आप इस वाली प्लेलिस्ट को भी आप देख सकते हैं, जहाँ पे आपको इस स्ट्रेटजी की पूरी पुख्ता सबूत मिल जाएगा कि ये कितना कारगर है, ठीक है। तो चलिए स्ट्रेटजी डालते हैं। हमने स्ट्राइक प्राइस चूज कर लिया, अब हम वन वन डे से आगे बढ़ाते हैं और जैसे हमारा एक फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा गल जाएगा हम दूसरे वाले उसको एडजस्टमेंट कर देंगे, ठीक है। एक दूसरे का फिफ्टी परसेंट ज़्यादा गल जाएगा। तो अब देखो यहाँ पे अभी हमारा ये फोर्टी सिक्स हो गया, ये ट्वेंटी टू थर्टी फोर हो गया, क्योंकि मार्केट ऊपर गई है, ठीक है। ये वाली जो है मार्केट चार्ट भी मैं आपको दिखाता रहा हूँ ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग, थोड़ी वीडियो बड़ी हो सकती है बट आपको समझना बहुत जरूरी है कि हमें एक्चुअली सीखना क्या है। अब देखो मार्केट ऊपर जा रही है, ठीक है, इकतीस, फिर यहाँ देखो Gap Up होगी तीन जून को, ठीक है, तो वो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा। तो हमें यहाँ पे एडजस्टमेंट करना है, हमें अपने रूल के हिसाब चलना है। चार्ट हमें पहले से नहीं दिखाई देता है जब हम ट्रेड डालते हैं, ठीक है, तो रूल के हिसाब से चलना है। अब रूल हमारा यहाँ पे फिफ्टी परसेंट ज़्यादा गल चुका है, तो हमें इसको, अच्छा मार्केट Gap Up ही ओपन हुई है, ठीक है, तो हमें ये इतना ही मिलेगा। अब इसमें हमें इसमें फिफ्टी परसेंट ज़्यादा हो चुका है क्योंकि हमें मार्केट बंद थी, मार्केट Gap Up ही ओपन हुई, तो हम इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं। हमने फोर्टी सिक्स का बुक कर लिया, दो सौ चौंतीस रुपये का हमारा कॉल है, तो हम दो सौ चौंतीस रुपये की पुट हम फिर से देखेंगे, क्योंकि जिसमें हम कुछ कर नहीं सकते तो हम इसमें पीछे जाने से कोई मतलब, मतलब नहीं है, ठीक है। दो सौ चौंतीस रुपये, दो सौ चौंतीस रुपये, दो सौ चौंतीस रुपये हम नहीं मिला तो दो सौ इक्कीस रुपये मैंने सेल कर दिया है, ठीक है, इसको मैंने सेल कर दिया। अब हम चलते हैं अगले दिन से, आप देखते हैं क्या होता है।
बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, यहाँ पे आपको बहुत बड़े-बड़े लॉस देखने को मिलेंगे और इस स्ट्रेटजी ने उन लॉसेस को भी कवर किया। अब देखो यहाँ पे तीन जो चार जून को चार, चार जून को मार्केट कहाँ गई, ये कौन सा दिन था, तीन जून को मार्केट जो है, सॉरी चार जून को मार्केट जो है Gap Up हो गई है, ठीक है। सॉरी एक सेकंड, मैं यहाँ पे किस, इसने मिस कर दिया है क्या, तीन जून क्यों नहीं आया? हाँ तीन जून का अच्छा, ये तीन जून आया, ये तीन जून को मैंने ये एडजस्टमेंट कर दिया है, ठीक है। अब तीन जून के बाद में चार जून में जाते हैं। अब चार जून को क्या हुआ है, मार्केट ये वाली, ये वाली कैंडल इतनी ज़्यादा नीचे गई है। अब देखो किसको मैं कैसे एडजस्ट करता हूँ, ठीक है, इसको बहुत ध्यान से देखना। अब यहाँ पे आपको चार हज़ार का लॉस है, ठीक है, जो कि लगभग वन पॉइंट फोर परसेंट के आसपास आपका लॉस हो गया। तो अब क्या करना है, अब हमें ये देखना है कि भाई इसमें जो है थोड़ा हम बैक जाके देखते हैं क्या हम इसमें पहले से एडजस्टमेंट कर सकते थे क्या, ठीक है, वो देखते हैं, क्योंकि मुझे लगता है मार्केट Gap Down ही ओपन हुई है, ठीक है, Gap Down ही ओपन हुई है, तो हम इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं, इसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं, हमें एडजस्टमेंट करना ही पड़ेगा अकॉर्डिंग टू रूल, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं। मान लीजिए आपने मार्केट खुली और आपने मान लीजिए यहाँ पे अपना एडजस्टमेंट कर दिया, ठीक है, ठीक है, तो हम थोड़ा सा पीछे जाते हैं ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा हम लॉस लेके चलें। हम मान लीजिए नाइन थर्टी तक आपने वेट किया, कुछ समझ में नहीं आया, आपने यहाँ पे एडजस्टमेंट कर दिया, ठीक है, आठ सौ का है, यहाँ कुछ नहीं कर सकते, इसको आप बुक करोगे। अब आठ सौ वाला पुट आपके पास में है, अब देखो मार्केट नीचे गिरी है, अब आपको <clears throat> कॉल में एडजस्टमेंट करने पड़ेंगे। तो आठ सौ वाला हमें पुट देखना है, आठ सौ वाला सॉरी कॉल देखनी है, तो आठ सौ तीन ये मैंने सेल कर दिया, ठीक है, ये मैंने सेल कर दिया है, ठीक। अभी हम सात हज़ार के लॉस में हैं, ठीक है, ये हमारी दोनों बैलेंस हो गई हैं। और मैक्सिमम प्रॉफिट बारह परसेंट है, मैंने कहा ठीक है दस परसेंट से एक आध परसेंट चल जाएगा, उससे ज़्यादा नहीं चलेगा, ठीक है। आगे चलते हैं। अब देखो यहाँ पे ये बारह सौ का प्रीमियम हो गया है पुट का, यानी मार्केट और ज़्यादा नीचे गिरी है। और उसके बाद में आप देखो ये एक सौ इकहत्तर का ही रह गया है। तो अब हम इसमें क्या कर सकते हैं, क्योंकि इसमें भी मार्केट जो है गैप क्या नाम है, Gap Down हो गई है, तो हम इसको कुछ नहीं कर सकते हैं, इसको भी हमें इसको यहाँ पे बुक करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि मार्केट आपने पंद्रह मिनट वेट किया, पंद्रह मिनट में आपको लगा कुछ नहीं समझ में आ रहा, ठीक है, तो आपने इसमें एडजस्टमेंट कर दिया। पुट बारह सौ का है, तो अब हमें जाके बारह सौ की कॉल देखनी पड़ेगी, जो कि इन द मनी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब ये इन द मनी जा रही है, अगर मैं इसको सिलेक्ट भी कर लेता हूँ ना बारह सौ वाली को, जो एक strike price out the money है, तो आप ये देखो यहाँ पे आपका मैक्सिमम प्रॉफिट बीस परसेंट का हो जाएगा। मैंने आपको रूल के रूल का यहाँ पे आ, मतलब आप फॉलो नहीं कर रहे, क्योंकि रूल यहाँ पे मेरा कहता है कि दस परसेंट से मैक्सिमम प्रॉफिट नहीं होना चाहिए, तो हम इसको एडजस्टमेंट नहीं करेंगे, इसको हटा देंगे, जो हमारी एग्जिस्टिंग पोजीशन है इसको हम क्लोज कर देंगे, ठीक है। रूल्स मैं आपको बता दूं, एक तो पहला रूल यही है कि भाई आपका एक स्ट्राइक प्राइस दूसरे स्ट्राइक प्राइस से अगर आधा हो जाता है तो आपको इसमें एडजस्टमेंट करना है, डेल्टा न्यूट्रल कर देना है। दूसरा रूल ये कहता है कि आपका मैक्सिमम प्रॉफिट जो यहाँ पे दिखाता है वो दस परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, एक आध परसेंट की टॉलरेंस चलेगी। तो तीसरा रूल यह है कि कभी भी आप एडजस्टमेंट करते करते कभी भी आपको इन द मनी की स्ट्राइक प्राइस चूज नहीं करनी है, ठीक है। ये तीन रूल है, आप ध्यान दीजिए। अब हम देखिए पाँच तारीख में आ चुके हैं और पाँच तारीख को हमारी विक्स कितनी चल रही थी एक बार आप देख लो, उसके हिसाब से आपको एडजस्टमेंट करना है। पाँच तारीख को विक्स मतलब अभी बीस के आसपास चल रही है, तो हमें फिर से वही पॉइंट, पॉइंट वन डेल्टा हमें फिर से सेल करना है, ठीक है। अभी हम लगभग तीन चार हज़ार के लॉस में, पॉइंट वन डेल्टा हम देखेंगे फिर से। ये रूल्स अगर आपको नहीं समझ में आ रहे हैं तो एक बार आप मेरी पिछली वीडियोस देख लीजिए, क्योंकि मैं हर दिन स्ट्रेटजी समझाता रहूँगा तो फिर वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी और फिर जो मैं समझाना चाहता हूँ वो समझ में नहीं आएगा फिर, ठीक है। रूल्स पहले आपको पता होना चाहिए। अभी मैंने क्या किया है, 125 वाला मैंने सेल कर दिया है और 122 वाला मैंने पुट सेल कर दिया है। दोनों को डेल्टा न्यूट्रल रखने के लिए हमें प्रीमियम इक्वल रखने पड़ेंगे, ठीक है। अब हम चलते हैं वनडे से आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं क्या होता है। अब देखो यहाँ पे कॉल का प्रीमियम बढ़ गया, ठीक है। अब मतलब, मतलब अब मार्केट जो है कहाँ जा रही है, अब मार्केट जो है ऊपर की तरफ जा रही है, ठीक। अब देखो मार्केट ऊपर की तरफ जा रही है। अब यहाँ से लगभग कितने पॉइंट जाएगी, सात हज़ार आठ हज़ार पॉइंट ऊपर जाएगी। ये आपको पहले से नहीं पता है, आपको सिर्फ रूल देखना। अब मैं चार्ट नहीं देखूंगा, अब मैं सिर्फ रूल्स पे ही ध्यान दूंगा, ठीक है। अब हम चलते हैं पीछे बैक, क्योंकि जब आपकी, आपकी ट्रेड पड़ी होगी तब आपके हाथ सामने चार्ट नहीं होगा, ठीक है। तो हम अब रूल्स पे ही फोकस करके आगे चलेंगे, चार्ट में आपको समझाने के लिए दिखा रहा था, ठीक है। अभी देखो ये फिफ्टी परसेंट जैसे कल हो जाएगा, हम इसमें एडजस्टमेंट कर देंगे और आगे चलते हैं। ये थोड़ा सा स्लो रहता है, इसकी वजह से प्रॉब्लम हो रही है। और आगे चलते हैं। अब देखो इसमें ये हो गया है, मतलब फिफ्टी परसेंट ज़्यादा हो गया है। बिल्कुल एग्जैक्टली मैं आपको एग्जैक्टली मैच करना चाहिए। एग्जैक्टली मैच करोगे तो आपकी एक्यूरेसी थोड़ी हाई रहेगी, बट मैं एग्जैक्टली नहीं कर रहा हूँ तो इसलिए एक्यूरेसी हमारी थोड़ी बिगड़ जाएगी। एक सौ पैंतालीस की कॉल है तो हमें एक सौ पैंतालीस की यहाँ पे पुट देखना है, ठीक है। अगर मैं बिल्कुल एक्यूरेट करके मैच करूँगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। एक सौ पैंतालीस की मुझे पुट देखना है तो एक सौ छप्पन की मिल रही है, इसको मैंने सेल कर दिया। लिक्विड भी होना जरूरी है, है ना। अब हमने आगे चलते हैं वन डे से और देखते हैं अब क्या होता है। अब देखो मार्केट एकदम भाग गई, अब भागी जा रही है, ऊपर जाएगी मुझे पता है, तो पीछे जाएंगे और देख लेंगे अब मतलब कैसे हम as, as closer to fifty percent से ज़्यादा हमारा गल रहा है वहीं पे हम इसको पकड़ लें तो ज़्यादा बेटर रहे। एक सौ, एक सौ इक्यानवे और एक सौ बीस, ठीक है। अब देखो दो सौ तीस, एक सौ सात, तो इसको मुझे बुक करना है। अब दो सौ तीस की कॉल बची है तो दो सौ तीस का मुझे पुट देखना है। दो सौ तीस, दो सौ तीस, ये दो सौ चालीस ये लिक्विड है, ठीक है। दो सौ इक्कीस वाला ही बेचना पड़ेगा। अब हम चलते हैं वनडे से आगे, अब देखते हैं क्या होता है। अब देखो इसमें तीन सौ, ये एक सौ पैंतालीस, तो ये हमारा कॉल आगे बढ़ रहा है क्योंकि मार्केट ऊपर जा रही है, इसको क्लोज करना पड़ेगा। अब तीन सौ सत्ताईस की बची है तो तीन सौ सत्ताईस का मुझे पुट देखना है, ठीक है। तीन सौ सत्ताईस, बहुत ही ध्यान से देखना दोस्तों, तीन सौ चौबीस मिल रहा है, इसको मैंने सेल कर दिया। अब आप देखो मैक्सिमम प्रॉफिट ध्यान रखते रहना यहाँ पे कितना आ रहा है, क्योंकि हम लॉस में है तो मैक्सिमम प्रॉफिट यहाँ बढ़ेगा नहीं, सिक्स परसेंट ही दिखा रहा है, दस परसेंट से ऊपर नहीं होना चाहिए, एक आध परसेंट की टॉलरेंस चल सकती है। हम चलते हैं आगे। अब देखो यहाँ पे मार्केट कंटिन्यूस ऊपर जा रही है। अब ये सौ सत्तर, यानी ये भी फिफ्टी परसेंट ज़्यादा गल गया है, इसको हम बहुत ज़्यादा एक्यूरेट नहीं कर रहे हैं, आप चाहें तो एक्यूरेट कर सकते हैं। चार सौ की कॉल है तो हमें चार सौ की पुट हमें सेल करना पड़ेगा यहाँ पे।
चार सौ चार सौ चार सौ नहीं मिल रहा है तो तीन सौ तीन सौ चौरासी मैंने कर दिया, ठीक है। आप थोड़ा ज़्यादा करोगे तो ज़्यादा अच्छा है, मतलब ज़्यादा मैच कर लोगे तो ज़्यादा बेटर है। अब हम और आगे चलते हैं। अब देखो यहाँ पे तीन सौ चौरानवे, वो तीन सौ तिरानवे और दो सौ पचानवे, तो अभी हमारा फिफ्टी परसेंट ज़्यादा नहीं गला, तो हम और आगे चल सकते हैं। अब देखो कितना लॉस था हमारा, उसको हमने कवर अप कर लिया, ठीक है। अब देखो दोनों लगभग इक्वल चल रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, चलने दो। अब देखो दो सौ बीस, दो सौ छः चल रहा है, ठीक है, चलने दो, अभी चलने दो। और अब हम देखते हैं, अभी भी चलने दो, कोई दिक्कत नहीं आ रही है अभी भी, क्योंकि विक्स भी बहुत ज़्यादा कम हुई थी इसलिए प्रीमियम भी कम हो रहे हैं। अब देखो 51 और 200, तो यहाँ पे डिफरेंस ज़्यादा हो गया, तो हम थोड़ा सा डिफरेंस कम करने के लिए थोड़ा पीछे जाएंगे और थोड़ा सा हम एक्यूरेट कर लें। छः दूनी सात दूनी चौदह, तो हम इसको अभी भी कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो हम इसमें दो घंटे वाले में ही कर देते हैं, थोड़ा एक्यूरेट ज़्यादा नहीं है बट चलो कोई बात नहीं, एक्यूरेसी हम कम रखें, बैक टेस्टिंग उतना बेटर है। One eighty four, one eighty four की कॉल है तो हम 184 के आसपास का पुट देखेंगे, 181 मिल रहा है, इसको मैंने सेल कर दिया, ठीक है। 9.9%, दस परसेंट का मैक्सिमम प्रॉफिट है, ओके, ये चलेगा, ये रूल के हिसाब से है। अब देखो यहाँ पे सारा प्रॉफिट आपका पाँच हज़ार का प्रॉफिट चला गया, क्यों? क्योंकि मार्केट बहुत ज़्यादा ऊपर भाग गई, छः सौ रुपये पहुँच गया, ये 78। तो हम देखेंगे ये <clears throat> फिफ्टी परसेंट से कब हमारा, ये देखो यहाँ पे हमारा फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा गल रहा है, तो हम इसको यहाँ पे एडजस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन पाँच पंद्रह मिनट और देख लेते हैं। अब देखो एक सौ पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस और एक सौ नब्बे, ठीक है, अभी भी चल जाएगा। अब एक सौ सैंतीस और दो सौ तीन, प्रीमियम को ध्यान देना है आपको, ये थोड़ा ज़्यादा हो गया, पीछे बैक जाते हैं थोड़ा सा। अब देखो यहाँ पे आपको एडजस्ट करना पड़ेगा, रूल के हिसाब से चलना है, एक सौ या दो सौ, ये दो सौ पैंसठ हो गया तो हम इसको कर देते हैं। दो सौ पैंसठ की कॉल है तो हम जाएंगे दो सौ पैंसठ की पुट देखेंगे। यहाँ पे हमें डेल्टा न्यूट्रल रखने के लिए हमें प्रीमियम इक्वल रखने हैं तब तक जब तक फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा नीचे करना जाए। दो सौ पैंसठ, दो सौ बावन, अब चलते हैं बंडे से आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ पे चार हज़ार की पोजीशन तीन हज़ार के नेगेटिव में, क्यों? क्योंकि दो सौ वाली अब ये पहुंच गई हज़ार रुपये पहुंच गई कॉल, क्योंकि मार्केट इतनी ज़्यादा भाग गई, तो हम पीछे जाना पड़ेगा और देखते हैं कि कहाँ पे हमारा डिफरेंस ज़्यादा हो रहा था, उसी समय हम अपनी ट्रेड को एडजस्ट करेंगे। यहाँ पे हो रहा था तो मैंने इसको क्लोज कर दिया। चार सौ बत्तीस की कॉल है तो हमें चार सौ बत्तीस का पुट देखना पड़ेगा, चार सौ बत्तीस के आसपास मिल जाता है, चार सौ बारह मिल रहा है तो हमने इसको सेल कर दिया, ठीक। अब मैक्सिमम प्रॉफिट ध्यान रखते ध्यान देना। अब देखो यहाँ पे तेरह परसेंट का मैक्सिमम प्रॉफिट दिखा रहा है जो कि एक्सेप्टेबल नहीं है, दो एक दो परसेंट होता तो मैं कर लेता, तो हम ये एडजस्टमेंट ना करके जो हमारी पोजीशन बची थी इसको भी स्क्वायर ऑफ करके हम साढ़े तीन हज़ार के प्रॉफिट में है, हम उन्नीस तारीख में आ चुके हैं। और उन्नीस तारीख में आप देखो मार्केट कहाँ पे आ गई है, यहाँ पे मार्केट आ गई, मतलब मार्केट यहाँ से लेके यहाँ तक आपने कवर अप कर लिया और आप अभी प्रॉफिट में हो। इस तरीके से आपने इतनी ज़्यादा वाइड मूवमेंट, ये मूवमेंट, ये मूवमेंट झेल ली, उसके बाद में भी आप प्रॉफिट में हो। तो अब आपको क्या करना है, फिर से जाके आपको उन्नीस तारीख को देख लो विक्स कितनी चल रही थी, उसके हिसाब से आप डेल्टा सेल कर दो। उन्नीस तारीख को विक्स मतलब दस बारह यानी पॉइंट टू डेल्टा आप सेल कर सकते हो, ठीक है, पॉइंट टू डेल्टा। तो आप ऑप्शन चेन में जाएंगे, फिर से यहाँ पे आप पॉइंट टू डेल्टा देखेंगे, यहाँ पे पॉइंट टू डेल्टा, पहले पॉइंट वन डेल्टा किया था, अब पॉइंट टू डेल्टा करेंगे क्योंकि विक्स नीचे आ चुकी है। एक सौ आठ का मिला है हमें कॉल, तो हमें इधर हमें एक सौ तेरह भी ले सकते हैं, ठीक है, सौ भी ले सकते हैं, ठीक है। ये अब हम चलते हैं वन डे से आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं क्या होता है। अब देखो ये पहुंच गई तीन सौ रुपये, तुम थोड़ा पीछे जाएंगे, थोड़ा सा हम ये देख लेंगे कि भाई हमारा डिफरेंस जो है जैसे ही ज़्यादा होगा, नौ दूनी अट्ठारह यहाँ पे हो रहा था, इसको मैंने बुक कर दिया। अब एक सौ छिहत्तर रुपये की कॉल है तो हमें एक सौ छिहत्तर या एक सौ अस्सी की हमें पुट सेल करनी पड़ेगी, तो एक सौ अस्सी ये हमने कर दिया, एक सौ अट्ठासी कर दिया, कोई बात नहीं। चलते हैं और आगे, और यहाँ पे देखते हैं क्या हो सकता है। अब देखो यहाँ पे ये तीन सौ वाली तीन सौ अस्सी पहुँच गई, ये चौंसठ, तो हम थोड़ा सा पीछे जाएंगे क्योंकि जब ऐसे बड़े मंथ होंगे, ये हर मंथ में ऐसा नहीं होगा, जो ऐसे बड़े मंथ होंगे वहाँ पे आपको इस तरीके से देखना पड़ेगा। इसको मैंने बहुत ज़्यादा एक्यूरेट नहीं करते हैं, तीन सौ वाला कॉल है तो हम तीन सौ वाला पुट हम इधर भी सेल कर देते हैं, तीन सौ वाला, तीन सौ, दो सौ अस्सी वाला हम कर देते हैं, ठीक है, दो सौ अस्सी वाला हमने कर दिया और आगे बढ़ते हैं। अब क्या होता है, अब देखो दो सौ तिरसठ, दो सौ, ठीक है, अभी ओके है। दोनों प्रीमियम को ध्यान देना, ये प्रीमियम गल गया, अब हम कॉल नीचे गिर रही है और पुट नीचे बढ़ गया है, ठीक, यानी कि मार्केट जो है नीचे गिरी है। कहाँ पे गिरी है, शायद ये वाला दिन होगा, ठीक है, कौन सी तारीख है, चौबीस तारीख है ना, ये वाले दिन होंगे। कौन सी तारीख में है हम, चौबीस तारीख, हाँ चौबीस तारीख को मार्केट नीचे गिरी तो हमारा पुट बढ़ गया, हमने इसको बुक कर दिया दो सौ इक्यावन यानी दो सौ पचास के हमारे पास पुट है, तो दो सौ पचास के आसपास मुझे कॉल सेल करनी पड़ेगी, ठीक है। दो सौ पचास कहाँ पे है, दो सौ छब्बीस मिल रहा है, इसको मैंने सेल कर दिया। अब देखो मैक्सिमम प्रॉफिट कितना, दस परसेंट है, चल जाएगा। अब हम फिर से एक दिन से आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या होगा। अब देखो पुट नीचे फिर से मार्केट नीचे गिरी थी, अब मार्केट अब फिर से देखो ऊपर बढ़ गई, कॉल देखो बढ़ गया, छः सौ रुपये पहुंच गया। तो हमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कहाँ पे ये डिफरेंस हो रहा है, ठीक है। दो सौ पैंतालीस, पंद्रह मिनट से आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अभी देखते हैं आठ दूनी सोलह, सत्रह दूनी चौंतीस, अभी नहीं, और आगे चलते हैं। अब देखो ये फिफ्टी परसेंट ज़्यादा गल चुका है तो इसको मुझे बुक कर दिया पुट को। तीन सौ चालीस की कॉल है तो मुझे तीन सौ चालीस या तीन सौ पचास का पुट मुझे सेल करना है। तीन सौ, अब देखो इन द मनी मुझे आना पड़ रहा है तो इन द मनी भी नहीं सेल करना है क्योंकि ये रूल के खिलाफ है। तो जो हमारी पोजीशन बची है इसको भी हम स्क्वायर अप कर देंगे। तो राइट now अभी हम पाँच हज़ार के प्रॉफिट में हैं और आपने इतने सारे मूवमेंट देख लिए हैं। अब आपकी एक्सपायरी के दो दिन बचे हैं, तो आप चाहें तो दो दिन बचे हैं, ट्रेड मत लो, मत डालो, मत एडजस्टमेंट करो, है नहीं तो आप इसी तरह के एडजस्टमेंट करके देख लो कि आपने ऐसे मंथ में जहाँ पे मार्केट चार हज़ार पॉइंट नीचे, आठ हज़ार पॉइंट ऊपर जाती है, ठीक है, पहले तीन हज़ार पॉइंट ऊपर, फिर छः हज़ार पॉइंट नीचे, फिर आठ हज़ार पॉइंट ऊपर, ऐसे जिग जैग मूवमेंट में भी आपने अपने ट्रेड को कंट्रोल कर लिया और इसमें भी आप लगभग पाँच हज़ार के प्रॉफिट में हो।
जो कि 4.5% होता है, 4.8% होता है आपके कैपिटल पे। इस मंथ में भी आपने अपना टारगेट अचीव कर लिया है, जो कि आपका टारगेट रहता है 5% का। तो अब आप ये बताओ कि इससे ज़्यादा Gap Up Gap Down क्या ही होगा नॉर्मल डेज में, और आपको फिर भी अगर लगता है डर कि भाई ऐसे इवेंट आने वाले हैं, तो आपको पता था कि इलेक्शन आने वाला है या कोई भी इवेंट होने वाला होता है तो आपको पहले से पता होता है। तो आप ऐसे इवेंट अगर होने वाले हैं तो उस मंथ अपनी ट्रेड मत डालो, या डालो तो उससे पहले अपना 2-3 दिन पहले निकल जाओ, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों के ये रहते हैं ना कि हम अपनी मंथली ट्रेड डालते हैं तो उसमें हमें Gap Up Gap Down होने का डर रहता है, जिसमें हमारा कैपिटल वाइप आउट हो जाएगा या ऐसा हो जाएगा, लॉस हो जाएगा, बड़ा लॉस हो जाएगा। तो मैं आपको एग्जाम्पल, देखो रिस्क तो आपका है, आपकी समझ है, लेकिन मैं आपको समझा सकता हूँ, आपको सिखा सकता हूँ कि इतना बड़ा Gap Up Gap Down हुआ और अगर आपने प्रॉपर रूल को फॉलो किया है तो आप इतने बड़े Gap Up Gap Down को भी आप झेल सकते हो। इसमें आपको डर लगने की जरूरत नहीं है। और इसके पीछे ये चीज़ समझने की कोशिश करो कि हम डरते रहेंगे डरते रहेंगे तो पैसा कब बनाएंगे। मार्केट में अगर आपको काम करना है, डर तो है, रिस्क तो है। मैंने भी देखो ट्रेड ली तो मुझे पता था कि मुझे भी लॉस हो सकता था, उस ये लॉस हो सकता था, इस डर से अगर मैं ट्रेड ही नहीं डालूंगा तो ये प्रॉफिट नहीं आएगा ना, प्रॉफिट ही नहीं आएगा। तो वही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि बहुत सारे लोगों के जवाब सवाल आते हैं कि Gap Up Gap Down हो गया तो क्या करेंगे, ठीक है। तो अगर आपके रूल के डिसिप्लिन को अगर आप अच्छे फॉलो करने वाले हो तो आप यहाँ पे प्रॉफिट बना सकते हो, पैसा बना सकते हो, ठीक है। इससे बड़ा एग्जाम्पल मैं आपको नहीं दे सकता हूँ कि जो रिसेंट में हुआ है, पिछले तो हुए होंगे बहुत सारे, वो तो डिफरेंट थिंग है। और कभी चलो ठीक है, कभी भी मान लो आपको किसी मंथ लॉस देना भी पड़ गया, मतलब 12 महीने आपने काम, मतलब 10 महीने काम किया, 2-3 महीने अगर आपको लॉस देना पड़ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। इतने ज़्यादा एक्यूरेसी बना के आपका हाई, अगर 5% आपने रिटर्न बना लिया तो ईयर का 60% हो गया, बारह पंजे साठ, तो इतना आप पैसा लेके कहाँ जाओगे, ठीक है। तो इतना पैसा मत सोचो मार्केट में दे देगी, 2-3 महीने 1-2 महीने आपको लॉस देना ही पड़ेगा या ब्रेक इवन पे निकलना ही पड़ेगा, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान में रखिए। बाकी आपको अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिए और आप हमारे Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना, यहाँ पे मैं आपको बहुत सारी अपडेट्स देता रहता हूँ। बाकी अगर आपको अच्छा लगता है तो दोस्तों से शेयर जरूर करना, जो डर लग रहा है जिनको, जो घबराते हैं मार्केट से, ठीक है। Thank you very much.